नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार। मध्य प्रदेश में जबलपुर और उमरिया में रविवार को भूकंप के हल्के झटके महसूस किए गए। भूकंप ग्यारह बजकर छत्तीस सेकंड पर आया। नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी के मुताबिक इसका केंद्र पचमढ़ी से 218 किलोमीटर उत्तर पूर्व में था। यह केंद्र जमीन के अंदर 23 किलोमीटर की गहराई पर था। रिक्टर स्केल पर इसकी तीव्रता 3.6 रही। जबलपुर जिले के पनागर, सिहोरा, शहपुरा, चंदिया और कुंडम में भूकंप का असर रहा। कूनो नेशनल पार्क से निकलकर एक चीता रविवार को रिहायशी इलाके में पहुंच गया। वह एक खेत में नजर आया। गांव में चीते के आने से दहशत है। बताया जा रहा है कि रात को उसने एक गाय का भी शिकार किया था। सूचना मिलने पर वन अमला और चीता मित्र मौके पर पहुंचे। चीते को वापस जंगल की ओर भेजने की कोशिशें शुरू कर दी गई हैं। ये गांव कूनो नेशनल पार्क से करीब 20 किलोमीटर दूर है। मध्य प्रदेश में 3 अप्रैल को बोर्ड पैटर्न पर होने वाली पांचवीं और आठवीं की परीक्षाएं स्थगित कर दी गई हैं। राज्य शिक्षा केंद्र रविवार को इस संबंध में आदेश जारी किया है। 3 अप्रैल को महावीर जयंती के कारण यह निर्णय लिया गया है। जल्द ही परीक्षाओं की नई तारीख की घोषणा की जाएगी। इधर गोपनीयता भंग होने पर आठवीं बोर्ड का संस्कृत का पेपर निरस्त कर दिया गया है। ये पेपर अब बाद में होगा। मध्य प्रदेश सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है। इसके तहत निगम मंडल अध्यक्षों और उपाध्यक्षों को मंत्रालय में जगह दी है। मध्य प्रदेश सामान्य प्रशासन विभाग ने एक आदेश जारी किया, जिसमें 8 निगम मंडल अध्यक्षों को कैबिनेट मंत्री और 4 उपाध्यक्षों को राज्य मंत्री का दर्जा दिया गया है। प्रदेश में इंदौर जैसी घटना न हो, इसके लिए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान सख्त कदम उठा रहे हैं। सीएम शिवराज ने खुला बोरवेल मिलने पर खेत मालिक पर एफआईआर दर्ज करने के निर्देश दिए हैं। सीएम शिवराज ने कहा कि कुआं बावड़ियों को भरकर बंद किया जाए। इंदौर की घटना को भूल नहीं पा रहा हूं। बता दें कि इंदौर की घटना के बाद मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने सभी कलेक्टर्स को सख्त हिदायत दी है। देश के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत कुमार डोभाल रविवार तड़के भगवान महाकाल की भस्म आरती में शामिल हुए। उन्होंने भगवान महाकाल के आंगन में करीब 2 घंटे का समय बिताया। भस्म आरती संपन्न होने के बाद गर्भगृह में जाकर भगवान महाकाल का पंचामृत पूजन और अभिषेक भी किया। डोभाल ने बाबा महाकाल की पूजन पद्धति और भस्म आरती के महत्व की जानकारी भी ली। पिछले 24 घंटे में देश में कोरोना के 3,824 नए केस दर्ज किए गए हैं। यह पिछले एक सौ चौरासी दिन यानी 6 महीनों में सबसे ज़्यादा हैं। इसके साथ ही एक्टिव केसेस की संख्या भी बढ़कर अठारह हज़ार तीन सौ नवासी हो गई है। इस बीच वायरस से 5 लोगों की जान भी गई है। देश में मौतों की संख्या बढ़कर 5,30,000 से ज़्यादा हो गई है। वहीं संक्रमित लोगों का आंकड़ा 4.47 करोड़ को पार कर गया है।
मध्य प्रदेश में 10 अप्रैल तक तेज गर्मी नहीं पड़ेगी, ऐसा दो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के एक्टिव होने से होगा। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो उत्तर भारत और राजस्थान से हीट वेव नहीं आएगी। इससे भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर समेत प्रदेश में तापमान 40 डिग्री के पार नहीं होगा। वहीं दूसरे सप्ताह तक गर्म हवाएं भी नहीं चलेगी। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।